आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने सैमसंग के फ़ोन में Install Unknown Sources यानी कि अननोन सोर्सेज को कैसे ऑन कर सकते हैं, चाहे क्रोम ब्राउज़र के या फिर अपने फ़ोन के फ़ाइल मैनेजर के। तो यहाँ पर आप अननोन सोर्सेज की फुल सेटिंग्स कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे आना है। आप नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी के नाम से। हो सकता है आपके फ़ोन में किसी और नाम से हो, लेकिन आपको जो सिक्योरिटी का ऑप्शन है वो आपको सेम मिलेगा। इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आपको मिलेगा Install Unknown Apps का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके जो एप्लीकेशन है वो आपको शो हो जाएंगे। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं शो होता है, नहीं मिलता है, तो सेटिंग्स ओपन करने के बाद राइट साइड में एक सर्च का ऑप्शन आएगा। सर्च पर आप क्लिक करिए। यहाँ पर आपको टाइप करना है अननोन। यहाँ पर आप अननोन टाइप करेंगे तो आपको मिलेगा ये ऑप्शन Install Unknown Apps का ऑप्शन। इस पर आप क्लिक करके इस पेज पर आ जाएंगे तो इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन आपको शो हो जाएंगे। तो जैसे कि अगर आप क्रोम ब्राउज़र के अननोन सोर्स को ऑन करना चाहते हैं तो क्रोम पर क्लिक करिए। और क्लिक करने के बाद अगर आपका ये ऑफ रहता है इस तरह से तो इसे ऑन कर दीजिए यहाँ से। उसके बाद इसी तरह से आप किसी भी ऐप के ऑन कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर माई फाइल्स पर क्लिक करते हैं और इसे इस तरह से अलाउ फ्रॉम this source को ऑन कर दीजिए। तो इस तरह से आप अपने सैमसंग के फ़ोन में अननोन सोर्स सेटिंग्स कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।